हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी होस्पता वेलकम टू कालिमेच दोस्तों लेट नाइट बेकिंग करना मुझे बहुत अच्छा लगता है वीकेंड नाइट पर फ्रेश्ले पेट कुकीज, कपकेक्स और फामली के साथ धेर सारी बाते अच्छा लगता है ना तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकिया है कोकोनेट माकरून्स कोकोनेट माकरून बनाने के लिए हम लेंगे 200 ग्राम अन्स्वीटन डेसिकेटर कोकोनेट ये किसी भी सुपरमार्केट में इजिली अविलेबल है 100 ग्राम कंडेंस्ड मिल्क 4 टेबल स्पून पाउडर शुगर एक एग वाइट 30 ml सलफलार आई 40 ml पानी 1 अवाफ टीस्पून वानिला एसेंस 1 फूर टीस्पून नमक और हम लेंगे एक सेमी स्वीट चॉकलेट बार जिसे हम दबल बॉलर में मेट करेंगे हमने यहाँ डेसिकेटर कोकोनेट इस्तेमाल किया है डेसिकेटर कोकोनेट में स्वीटनेस और मोईस्चर नहीं होता तो सबसे पहले हम इसमें sweetness डालेंगे डाल देंगे powder sugar आईए अच्छे से mix कर लेते हैं शक्कर और coconut अच्छे से mix हो गया है अब हम पानी और तेल को एक साथ mix करेंगे आईए इसे डाल देते हैं हमारे mixture में इन सब को हम अच्छे से mix कर लेंगे यह mixture अभी ready है अब हम इसे 10 मिनिट के लिए rest होने के लिए रख देंगे मैंने यहाँ egg white में नमक डाल के रखा है हम इन्हें hand blender में medium speed पर एक साथ whisk करेंगे जब तक इसमें stiff peak ना जाए यह हमारा अंडा फेट के तयार है आप देख सकते हैं इसमें अभी stiff peak आ गया है हमारे coconut के mixture में अब हम डाल देंगे condensed milk और vanilla essence और इन्हें एक साथ mix कर लेंगे यह mixture में हम folding कर लेंगे egg white आई अवन को preheat कर लेते हैं convection mode select करेंगे temperature set करेंगे 160 degree centigrade start दो बार प्रेस करेंगे यह अभी preheat हो रहा है baking paper हमने butter paper लगा लिया है एक piping bag की साहिता से हम इसमें macarons डाल देंगे आप चाहे तो इन्हें हाथ से भी drop कर सकते हैं आई अभी इन्हें अवन में रख देते हैं 15 से 18 मिनिट तब macarons को हमने लो रख पे अवन में रख दिया है आई अभी time set कर लेते हैं time set करेंगे 18 मिनिट start कर देते हैं macarons को बेख हुए 15 मिनिट हो गया है इनका surface हलका brown हो गया है यह अभी तयार है आए इन्हें निकाल लेते हैं macarons को हमने ठंडा करने के लिए अलग रैक पे रख दिया है आए तब तक next batch लगा लेते हैं वैसे तो यह macarons खाने के लिए बिलकुल तयार है बट अब हम इसे और मज़दार बनाएंगे मैंने यहाँ पे melted chocolate लिया है chocolate को मैंने double boiler method से melt कर लिया है chocolate को double boiler में melt कैसे करते हैं उसका वीडियो हमारे YouTube चैनल पर अविलेबल है हम macarons का base चोकलेट में dip करेंगे कुछ इस तरह और इसे plate में इसे रख देंगे macarons को हम 10 से 15 मिनिट तक fridge में set होने के लिए रख देंगे आईए अब हम इने 15 मिनिट के लिए refrigerate कर देते हैं दोस्तों यह coconut macarons तयार है glass of milk या फिर evening coffee के साथ यह best accompaniment है कभी बनाईए इसे आप अपनी tea party पर या फिर kitty party पर आपके महमान ज़रूर खुश हो जाएंगे आपको यह recipe कैसी लगी हमें ज़रूर बताईए kalimirchmaismita.com पर Till then, keep watching, enjoy cooking, bye bye झाल